हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल Legalization Sir में। तो फ्रेंड, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं गोदनामा के बारे में। गोदनामा क्या होता है, ठीक है। तो जब किसी बच्चे को गोद लिया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा, तो वहाँ पर एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स बनाया जाता है जहाँ पर उसका पूरा नाम रहता है, ठीक है, उसका एड्रेस रहता है, कौन उसको, उस बच्चे को गोद ले रहा है, ठीक है ना, उसका ओरिजिनल फादर कौन था, प्राकृतिक फादर जिसको बोला जाता है यहाँ पे, ठीक है, तो वो कौन था, ये सारी डिटेल्स उसमें लिखी जाती है। तो आज हम बात करने वाले हैं इसका प्रोफार्मा क्या होता है, ठीक है ना। जब किसी बच्चे को गोद लेते हैं उसका जो डॉक्यूमेंट बनाया जाता है, इसका जो फॉर्मेट होता है गोदनामा का, वो किस प्रकार से होता है, इसको आज के सेशन में देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा है, गोदनामा। उसके बाद ये गोदनामा आज दिनांक जितने तारीख को गोदनामा बनाया जा रहा है वो लिखना होगा। को श्री, अब यहाँ पे नाम किसका आएगा, जो उसका ओरिजिनल फादर था, उस बच्चे का ओरिजिनल फादर था उसका नाम लिखा जाएगा। पुत्र श्री, अब जो भी जिसके पुत्र हैं वो लिखा जाएगा। उम्र, निवासी, मकान नंबर, मोहल्ला, वार्ड, ये पूरा एड्रेस के साथ यहाँ पर लिखा जाएगा, ठीक है ना। जिसे आगे प्राकृतिक पिता कहा गया है एवं जो इस गोदनामे का प्रथम पक्षकार है, अर्थात जो ओरिजिनल फादर था उस बच्चे का जिसको गोद लिया जा रहा था, उसका पूरा एड्रेस, उसका पूरा नाम, उसके पिता का नाम, ये सारी चीज़ें लिखने के बाद, ठीक है ना, इसको क्या बोला गया है, प्रथम पक्षकार बोला गया है। एवं अब यहाँ पे दूसरे पक्षकार की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि श्री निवास, यहाँ पे पूरा उसी तरह से लिखा जाएगा जहाँ जैसे पहले पक्षकार का लिखा गया था उसी प्रकार से यहाँ दूसरे पक्षकार का भी लिखा गया है, लिखा जाएगा, जहाँ पर आगे इसे दत्तक पिता कहा गया है, ठीक है ना, अर्थात जो गोद ले रहा है, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, दत्तक पिता। एवं जो इस गोदनामे का द्वितीय पक्षकार है के मध्य निष्पादित किया गया है, ठीक है, तो जो प्रथम पक्षकार है जिसका एड्रेस वगैरह पूरा लिखा गया था, नाम लिखा गया था, और द्वितीय पक्षकार ये रहा, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है कि इन दोनों के बीच एक एग्रीमेंट साइन होता है, ठीक है, इनके मध्य क्या होगा, गोदनामा निष्पादित किया जाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि प्रथम पक्षकार के एक पुत्र या पुत्री, अब यहाँ पर क्या होगा कि जो भी पुत्र जिसको गोद लिया जा रहा है, फिर यदि कोई लड़की है, ठीक है ना, जिसको गोद लिया जा रहा है, तो वहाँ पर इसका नाम आएगा जिसकी उम्र, अब यहाँ पर उसकी उम्र भी लिखनी होगी, ठीक है ना। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा कि यदि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति बच्चे को गोद लेता है, ठीक है ना, तो वहाँ पर जो भी, जैसे यहाँ पर एक व्यक्ति है, ठीक है ना, ये गोद लेना चाहता है किसको, बी को, ठीक है ना, ए नाम का जो व्यक्ति है वो बी को गोद लेना चाहता है। तब यहाँ पर क्या है कि इन दोनों के बीच एज डिफरेंस कितना होना चाहिए, ट्वेंटी वन ईयर, ठीक है ना, इक्कीस साल का गैप होना चाहिए, तभी यहाँ पर गोद लिया जा सकता है। ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ पर ये तीस साल का है और यहाँ पर ये बीस साल की लड़की को क्या करे, गोद ले ले, ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पे इक्कीस साल का एज डिफरेंस होना चाहिए। अब यहाँ पर क्या है, उसकी उम्र लिखी जानी चाहिए। द्वितीय पक्ष ने गोद लेने का प्रस्ताव किया है, ठीक है। तो प्रथम पक्ष ने क्या किया है, अपने एक पुत्र या पुत्री को जो भी है वहाँ पे क्या करना है, आ, उसको गोद लेने के लिए बोल रहा है, ठीक है ना। तो द्वितीय पक्षकार ने क्या किया है, प्रस्ताव किया है ऐसा। तो द्वितीय पक्ष के उक्त प्रस्ताव को प्रथम पक्ष ने स्वीकार कर लिया, अतः यह दस्तावेज साक्ष्यांकित करता है, ठीक है ना। तो प्रस्ताव किसने रखा था, द्वितीय पक्ष ने रखा था गोद लेने का, और प्रथम पक्ष का जो था, ठीक है ना, जो ओरिजिनल फादर था, उसने क्या किया, उस प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस हैं कि यह है कि द्वितीय पक्ष के कोई जीवित पुत्र या पुत्री नहीं है, ठीक है। यह है कि द्वितीय पक्ष की पत्नी को उक्त गोद लिए जाने के संबंध में कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है ना, तथा उसकी सहमति प्राप्त कर ली गई है। अब यहाँ पे जो भी व्यक्ति गोद ले रहा है उस पुत्र को या पुत्री को, तो वहाँ पर उसकी जो पत्नी है, वाइफ है, उसको कोई ऐसा ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, आपत्ति नहीं होनी चाहिए उसको गोद लेने से। उसके बाद यह कि प्रथम पक्ष ने उक्त गोद दिए जाने के संबंध में अपनी पत्नी की सहमति प्राप्त कर लिया था। जो प्रथम व्यक्ति था जो अपने बच्चे को किसी दूसरे व्यक्ति को दे रहा है, ठीक है ना, ऐसे दत्तक, ठीक है ना, गोद में दे रहा है। अब द्वितीय पक्ष का क्या कर रहा है, उस जो भी पुत्र पुत्री है उसको गोद ले रहा है। तब यहाँ पर क्या होगा कि वो प्रथम पक्ष को अपनी पत्नी से सहमति के बाद ही ये सब करना होगा। यह कि आज दिनांक को उक्त गोदनामे के अनुसरण में बालक श्री को भौतिक रूप से दत्तक पिता की गोद में सुपुर्द किया गया, ठीक है ना। तब यहाँ पर जो भी होगा, जिन जो गोद ले रहे हैं उनको उनका नाम लिखा जाएगा, ठीक है ना, दिनांक दिनांक लिखा जाएगा और दत्तक पिता की गोद में सुपुर्द कर दिया गया ऐसा लिखा जाएगा। उसके बाद फिफ्थ है कि यह है कि आज के बाद प्रथम पक्ष के द्वारा अर्जित संपत्ति में दत्तक पुत्र या पुत्री का कोई अधिकार नहीं होगा, ठीक है ना, तथा दत्तक पिता की संपत्तियों में पुत्र पुत्री की हैसियत में समस्त हक व अधिकार होंगे, ठीक है। तो प्रथम पक्ष का प्रथम पक्ष के द्वारा जो अर्जित संपत्ति है उसमें दत्तक पुत्र या पुत्री का कोई अधिकार नहीं होगा, लेकिन जो दूसरा दूसरा पक्षकार दत्तक पिता है उसकी संपत्ति में उसका अधिकार होगा, ठीक है। अतः उपरोक्त के साक्ष्य के स्वरूप दोनों पक्षकारों ने बिना किसी दबाव के अपने पूर्ण होशो हवास निम्नलिखित दो गवाहों के समक्ष हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, साक्षीगण आ जाएंगे, तो हस्ताक्षर यहाँ पे साक्षी को जाएंगे और नाम, पिता का नाम, ठीक है, और ये हस्ताक्षर प्रथम पक्ष का जो प्राकृतिक पिता है, माता है, इन इन दोनों के हस्ताक्षर यहाँ पे होंगे, ठीक है। और दूसरा साक्षी आ जाएगा जहाँ पर द्वितीय पक्षकार के हस्ताक्षर होंगे, जहाँ पे दत्तक पिता और माता दोनों के हस्ताक्षर यहाँ पे होंगे, ठीक है ना। तो प्रथम पक्षकार जो माता पिता है, द्वितीय पक्षकार माता पिता दोनों के हस्ताक्षर यहाँ पे होने चाहिए, ठीक है ना। I hope आपको ये गोदनामा का प्रारूप अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है ना।
Thank you so much for watching Legalization Sir. यदि आपको किसी अन्य आ, कोई फॉर्मेट चाहिए, ठीक है, तो आप, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं।